आपने पहले वीडियो में कुछ रहस्य से बरी और अद्बुट जगाओं के बारे में सुन लिया तो चलिए आज हम आपको ऐसी ही कुछ और जगाओं के बारे में भी बताते हैं तब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए अपने सरकार से इस बारे में शिकायत भी की है और विग्यानिकों ने इस पर जब संशुदन किया तो पता चला कि यहां दो गुफाए मौजूद है जहां से रसानिक गैसे सुत्पन होती है और इससे लोगों को हमेशा नीन दाती रहती है इस पर को ठोज सबूत नहीं है पर फिलहल इसे ही सचमान रहे हैं लोग नमीबिया के एक शहर में एक अजीब सा घास का गड़ा पाये जाते हैं ये गड़े 10 फीट से 65 फीट लंबे होते हैं विज्यानिकों ने इसका शोद लगाया तो उन्हें पता चला कि 2013 में कोई जीव या जन्तुन ये घास की गड़े किये होंगे पर 2015 में इस पर फिर से शन्शोदन किया गया तो इस बात को नकार दिया गया और तब से लेकर अब तक ये रहास्या ही बनकर रहे गया है मेकसिको के एक शहर में लोगों को एक अजीब सी हम जैसे आवाज सुनाई देती है लोगों को इस ते बहुत ज़्याता परेशानी होने लगी थी और लोगों ने इस बारे में वहां की सरकार से शिकायत की जिसे विज्याने को ने 20 साल तक रिसर्च किया और अंत में ये पता चला कि वहां के लोगों के कान ही बाकी दुनिया के लोगों से अलग है और उनको वो आवाज सुनाई देती है जो औरों को नहीं सुनाई देती यनी जुलाक के कैटो टुम्बू शहर में एक नदी है जिसके उपर लगतार बिजली कड़ती रहती है इस बिजली की तेज करकडाच से लोग काफी परेशान है और एक हद तक डरे हुए भी है लेकिन ऐसे लगतार क्यू हो रहा है इसका पता अब भी तक पता नहीं चल पा साथ दो बॉइलिंग रिवर एमेजॉन के शहर में जंगली नदी का नाम बहुत मशूर है वहां का पानी इतना गरम है कि कोई जानवर वहां पर पानी पीने गया तो उसकी आखें पिगल गई माना जाता है कि वहां के नदी का तापमान 51 डिग्री से भी ज्यादा है इस नदी में ना मचलिया है ना कोई जीविट जीवचनतू है ये पानी इतना गरम है कि इसमें जीविट जानवर मर ही नहीं जाते बलकि उनकी हट्या भी गर्मी से गल जाती है ये नदी का पानी एक की वीडियो की दिल्चस्प बाते अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेर और कमेंट जरूर कीज़े और अगले वीडियो तक के लिए अलविता दोस्तो धन्यवाद